हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले लगभग सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जिसमें हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सारे एग्जाम्स के लिए सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। चलिए शुरू करेंगे इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्न में से कौन सा विलोम शब्द सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है अगर बात करें तो ये ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, क्योंकि उपयोग का सदुपयोग ये विलोम सही सुमेलित नहीं है, जबकि मूक का विलोम वाचाल होता है, सूक्ष्म का विलोम आर्द्र होता है और जंगम का विलोम स्थावर होता है। जो संज्ञा सर्वनाम अव्यय आदि शब्दों से जुड़कर नए शब्दों की रचना करते हैं, उन प्रत्यय को क्या कहते हैं? हिंदी में प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। जो संज्ञा सर्वनाम अव्यय आदि के साथ जुड़ते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। और जो धातु या क्रिया के साथ जोड़े जाते हैं वो कृत प्रत्यय होते हैं। प्रत्यय उसे कहते हैं जो शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं, जबकि जो उपसर्ग होते हैं वो शब्द के शुरू में जोड़े जाते हैं। अगला क्वेश्चन, राम बाजार जाता है, इस वाक्य में उद्देश्य है। बात करें उद्देश्य की तो वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। तो राम बाजार जाता है, इस वाक्य में जो राम है ये उद्देश्य हो जाएगा, ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। और उद्देश्य के बारे में जो भी कुछ बताया जाता है वो विधेय के अंतर्गत आता है। तो राम उद्देश्य हो गया और बाजार जाता है ये विधेय हो गया। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। अगला क्वेश्चन, रात दिन में कौन सा समास है? समास कुल छह प्रकार के होते हैं, जिसमें रात दिन की अगर बात करें तो इसमें द्वंद्व समास है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। इसका सामासिक विग्रह अगर देखें तो रात और दिन, इस प्रकार इसका सामासिक विग्रह होगा। और जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर द्वंद्व समास होता है। जिसमें पूर्व पद अव्यय या उपसर्ग से जुड़ा हो वो अव्ययीभाव समास होता है। बात करें तत्पुरुष समास की तो जहां पर उत्तर पद प्रधान होता है वहां पर तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में कुल कितने वर्ण होते हैं? हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या बावन होती है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। जिसमें व्यंजन वर्णों की अगर बात करें तो उनकी संख्या तैंतीस हो जाती है, जबकि स्वर वर्णों की संख्या ग्यारह होती है। अगला क्वेश्चन, जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं? जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। और विशेष्य को ही संज्ञा कहते हैं।
और इसे नाम भी कहा जाता है। बात करें क्रिया विशेषण की, तो जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं और विशेषण भी चार प्रकार के होते हैं। और जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। बात करें प्राविशेषण की, प्राविशेषण जो विशेषण की भी विशेषता बताता है उसे प्राविशेषण कहते हैं। अगला क्वेश्चन, या लखोटी अरु कमरिया पर राज तिहु पुरको तजिडारो, प्रस्तुत पंक्ति में कौन सा छंद है? तो इस पंक्ति में सवैया छंद है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। बात करिए पंक्ति किसकी है, तो ये रसखान जी की है। अगला क्वेश्चन, वकील में कौन सी संज्ञा है? वकील शब्द में संज्ञा की अगर बात की जाए तो इसमें जातिवाचक संज्ञा है। जिस संज्ञा शब्द से पूरी जाति का बोध होता है वह जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आती है। जो संज्ञा शब्द व्यक्ति विशेष की बात करते हैं वहां पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। संज्ञा कुल पांच प्रकार की होती है, जिसमें व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक और द्रव्यवाचक, ये पांच प्रकार की संज्ञाएं होती हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा समूह संयुक्त व्यंजन वर्णों का है? बात करें संयुक्त व्यंजन वर्ण की, तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। शात्रा और ज्ञा के साथ साथ श्रा, ये चार वर्ण संयुक्त व्यंजन वर्ण के अंतर्गत आते हैं। बात करें या, रा, ला और वा की, तो ये अंतस्थ व्यंजन वर्ण है। बात करें तालव्य शा, मूर्धन्य शा, दंत शा और हा की, तो ये उष्म व्यंजन वर्ण है। अगला क्वेश्चन, पल्लव, गुंजन और लोकायतन किसकी रचनाएं हैं? तो ये सभी रचनाएं सुमित्रानंदन पंत जी की हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। कलम का सिपाही ये मुंशी प्रेमचंद जी को कहा जाता है और इनकी रचनाओं में अगर बात करें तो इनकी रचनाओं में गोदान, गबन, बड़े घर की बेटी, ये सभी रचनाएं मुंशी प्रेमचंद जी की हैं। साकेत रचना ये मैथिली शरण गुप्त जी की है और झांसी की रानी ये सुभद्रा कुमारी चौहान जी की रचना है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।